गर्मियों में हाथ पैर से पसीना आना लाजमी है। अगर सर्दियों में ऐसी प्रॉब्लम्स होती है तो ये किसी गंभीर बीमारी का संकेत माना जाता है। नमस्कार, मैं रानी गुप्ता cureyen Ayurveda में आपका स्वागत करती हूँ। एक बार फिर से हाजिर हूँ घरेलू नुस्खों के साथ, एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नई रेमेडीज़ के साथ। हम शुरू से ही आपको घरेलू रेमेडीज़ के बारे में रूबरू करवा रहे हैं कि आपको किन बीमारियों से कैसे ही घर पे उपचार मिल सकता है। साथ ही किचन में मौजूद ऐसी बहुत सी चीज़ें होती हैं जो आपकी सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद साबित होती हैं, लेकिन आप अक्सर उन चीज़ों से अनजान होते हैं। हम आपको इस हमेशा सेहत की बात आपके साथ में इस बात से रूबरू करवाते हैं कि कैसे आपके किचन में मौजूद चीज़ें आपकी सेहत के लिए बेहतरीन औषधि मानी जाती है। आज बात करेंगे कि सर्दियों में ऐसे बहुत से लोग होते हैं जिनके हाथ पैरों में पसीना आना शुरू हो जाता है, चाहे वो रात के टाइम हो या फिर ऑफिस में काम करते वक्त। ऐसा अधिकतर लोगों के साथ होता भी होगा, लेकिन आपने कभी सोचा है कि ऐसा क्यों होता है? आप अक्सर इस चीज़ का नाम दे देते हैं कि ऐसा ज़्यादा गर्म चीज़ें खाने से होता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं होता। ऐसा आपके शरीर में किसी प्रॉब्लम के कारण होता है। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है दीपिका टंडन जी, ये आपको बताएंगी कि हाथ पैर में पसीना आने का असली कारण क्या होता है, क्या वजह होती है, आपके शरीर में ऐसी कौन सी कमी होती है जिसके कारण आपके हाथ पैरों में पसीना आता है। दीपिका मैम, सर्दियों में ऐसे बहुत से लोग होते हैं जिनके हाथ पैरों में पसीना आ ही जाता है। अभी भी मेरे पैरों में पसीना आ रहा है। अब इसकी वजह बताइए कि ऐसे कौन से कारण होते हैं जिसके वजह से पसीना आता है।
जी रानी जी, आज जो आपने अ, सवाल उठाया है दर्शकों के लिए वो बहुत ही बेहद ही इम्पोर्टेंट है और हम इसे अक्सर आम समस्या समझ लेते हैं। ये आम समस्या नहीं है, ये आपके शरीर में होने वाली कुछ कमियों के कारण होता है, जिससे आपके हाथ पैरों में सर्दी जैसे मौसम में भी, जहाँ लोग ठंड से ठिठुरते हैं, उस मौसम में भी लोगों के हाथों में और पैरों में पसीने की शिकायत रहती है। ऐसा हमने रिसर्च के बाद देखा है कि 80% लोग, 70 से 80% लोग इस प्रॉब्लम के साथ ग्रस्त हैं, लेकिन कोई इसका असली कारण नहीं समझ पाया है आज तक। तो इसका जो असली कारण है वो ये है कि एक तो ये समस्या सबसे ज़्यादा महिलाओं में पाई जाती है और इसके कारण ये है कि अधिक तनाव होना, अधिक काम का स्ट्रेस होना और प्रेगनेंसी के दौरान होने वाली कुछ कमियां, आफ्टर प्रेगनेंसी होने वाली कुछ कमियां, अपने खान पान पे नियमित रूप से ध्यान ना देना और आराम ना करना, ये कारण होते हैं जिसकी वजह से आपके हाथ पैरों में पसीने जैसी शिकायत होती है।
हम्म।
दूस-
मैं आपको रोकना चाहूँगी दीपिका, हालांकि सर्दियों का मौसम चल रहा है और सर्दियों के मौसम में अधिकतर लोग पानी का सेवन बहुत कम करते हैं, लेकिन इसके बावजूद भी हाथ पैरों से पसीना आना जायज़ है, हालाँकि पुरुषों के बजाय देखा जाए तो महिलाओं में ये समस्या अधिक पाई जाती है। आप बता सकते हैं शरीर में ऐसी कौन सी कमी होती है, ऐसे कौन से तत्व की कमी होती है जिसके कारण ये समस्या महिलाओं में अधिक पाई जाती है?
जी बिल्कुल, बिल्कुल ठीक कहा आपने। महिलाओं में सबसे बड़ी जो कमी पाई जाती है वो मैग्नीशियम और कैल्शियम की पाई जाती है। आफ्टर थर्टी की एज या आफ्टर प्रेगनेंसी आपके अंदर ये दो कैल्शियम्स की कमी सबसे ज़्यादा पाई जाती है, जिसके कारण आप तनाव का भी शिकार हो जाते हैं, जिसके कारण आप कमज़ोरी का भी शिकार हो जाते हैं और आफ्टर प्रेगनेंसी आपके शरीर में बहुत सारे हॉर्मोन्स चेंज होते हैं, जिसके कारण भी आपको ये समस्या उत्पन्न होती है।
आपको बता दें कि कैल्शियम की हमारे शरीर में अगर कमी होती है तो इससे हमारी हड्डियाँ बेहद मजबूत कमज़ोर हो जाती हैं, लेकिन अगर हमारे शरीर में मैग्नीशियम की कमी होती है, थोड़ी भी कमी होती है तो इसके कारण हमारे हाथ पैरों से पसीना आना शुरू हो जाता है। तो बेहतर होगा आप ऐसे खाद्य पदार्थों का सेवन करें जिसमें मैग्नीशियम की मात्रा अधिक पाई जाती हो, जिससे आप सर्दियों के मौसम में इन हाथ पैरों के आने वाले पसीनों से बचे रहें। देखिए, हम इसके और भी क्या रीज़न हो सकते हैं जिससे हमारे हाथ पैरों में पसीने आते हैं?
देखिए, इसके जो रीज़न है वो यही है कि एक तो अ, सर्द गर्म का भी कुछ होता है हिसाब रहता है, क्योंकि हमें ल-, हम लोग जब ख-, खाते पीते हैं चीज़ों को तो हमें ये नहीं पता होता है कि कौन सी चीज़ हमारे लिए फ़ायदेमंद है और कौन सी चीज़ नुकसानदायक है।
हाँ।
फ़ायदेमंद चीज़ों को खाने का भी एक सही समय होता है, चीज़ों का सेवन करने का भी सही समय होता है। तो सबसे पहले आप जानें कि आप जो खा रहे हैं वो सही समय है या नहीं। दूसरा, बाहर का खाना आप अवॉइड करें क्योंकि उसके अंदर सबसे ज़्यादा सिट्रिक एसिड पाया जाता है। सिट्रिक एसिड खान, बाहर के खाने को लंबे समय तक फ्रेश रखने के लिए डाला जाता है, लेकिन ये आपके शरीर के लिए बेहद ही नुकसानदायक है, तो आप इससे ज़रूर बचें।
जैसा दीपिका मैम ने बोला कि इस एसिड के डालने से आपका खाना ताज़ा भले ही नज़र आता हो, लेकिन वो सेहत के लिए बेहद नुकसानदायक साबित होता है। हालांकि मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि रक्त की कमी के कारण भी शरीर में हाथ मतलब सर्दियों के मौसम में हाथ पैरों से पसीना आता है। अगर आपके शरीर में थोड़ी भी मात्रा कम है रक्त की तो इसके कारण आपके हाथ पैरों से अधिक पसीना आना शुरू हो जाता है, ना कि ये किसी गर्मी के कारण होता है। तो बेहतर होगा आप हमेशा मैग्नीशियम के ऐसे तत्वों का सेवन करें जिससे आपके हाथ पैरों से पसीना ना आए। साथ ही रक्त की कमी को दूर करने के लिए आप ऐसी चीज़ों या फिर अनार के जूस का सेवन कर सकते हैं जिससे आप इस समस्या को आसानी से मात दे सकते हैं। तो आज के प्रोग्राम में इतना ही। एक बार फिर हाजिर होंगे एक नए प्रोग्राम के साथ, एक नई घरेलू रेमेडीज़ के साथ, जिससे आपको रूबरू करवाएंगे। साथ ही आपकी घरेलू छोटी-छोटी बीमारियों को आसानी से दूर करने के लिए कुछ उपाय भी बताएंगे। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त और मेरे चैनल्स को यानी cureyen Ayurveda को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही अगर आप चाहते हैं कि हमारी हर एक नई न्यू अपडेट, लेटेस्ट अपडेट आप तक पहुंचे तो आप हमारे चैनल के बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। नमस्कार।